नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की साइप्रोमैक सिरप का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, साइप्रोमैक सिरप को कैसे लेना चाहिए, और साइप्रोमैक सिरप की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो और यह भी डिसकस करेंगे कि साइप्रोमैक सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। जिन व्यक्तियों को भूग कम लगती है। उन व्यक्तियों में भूग को बढ़ाने के लिए डॉक्तर साइप्रोमैक सिरप को लेने की सला दे सकती है। इसके अलावा साइप्रोमैक सिरप की वज़े से शरीर में थकान वसुस्ती हो सकती है। साइप्रोमैक सिरप की वज़े से वज़न बढ़ सकता है। क्योंकि साइप्रोमैक सिरप भूग को बढ़ाती है जिसकी वज़े से वज़न बढ़ सकता है। लेकिन कुछ व्यक्तियों में साइप्रोमैक सिरप की वज़े से भूग कम भी हो सकती है। इसके अलावा साइप्रोमैक सिरप की वज़े से मुह गले और नाक में सुखापन, चिर्चिडापन, नींद ना आना, दस्त होना, कब्ज होना, सिरदर्ध, चक्कर आना, उल्ती आना या उल्ती आने का मन होना आदी साइड इफेक्ट्स साइप्रोमैक सिरप की वज़े से ह अब हम डिसकस करेंगे की साइप्रोमैक सिरप को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। साइप्रोमैक सिरप को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। अगर आप भूग को बढ़ाने के लिए साइप्रोमैक सिरप को ले रही को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। लेकिन साइप्रोमैक सिरप की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की साइप्रोमैक सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। साइप्रोमैक सिरप के साथ आपको श सतर्कता की आवशकता होती है, क्योंकि साइप्रोमैक सिरप को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों में कुछ समय के लिए मानसिक सतर्कता कम हो सकती है और नींद अधिक आ सकती है, जो व्यक्ति दिन के समय आफिस में जाते हैं। ऐसे व्यक्तियों को डॉक्टर साइप्रोमैक सिरप को केवल शाम के समय लेने की सला दे सकता है क्योंकि कुछ व्यक्तियों को साइप्रोमैक सिरप को लेने के बाद नीन अधिक आ सकती है जिसकी वज़ा से उनका ओफिस का काम प्रभावित हो सकता है वैसे साइप्रोमैक सिरप प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल र रही महिलाओं के लिए साइप्रो मैक सिरप का सेवन करना रिक्मेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को साइप्रो मैक सिरप को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका साइप्रो मैक सिरफ से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं